आज हमारे साथ है हमारे प्री शिष्ष खुर्षीद, खुर्षीद है माचो कि अभी इस बार उत्रप्रदेश पुलिस परिक्षा में जो की चैनित हो चुका है, संपन हो चुका है, उसमें चैनित हुए है, वो क्या रख्षी पप के लिए, तो आई इस बार थोड़ा से खु मैं तुम्हें बढ़ाई परिक्षा में सभल होने के यह है, तुम्हें इस वीडियो के बादे मुस्यार बच्चों को यह बताना चाहता हूं कि किसी बच्चे की सभलता में क्या-क्या मुख्य तक तो होते हैं, क्या ऐसे कारक हैं जिन से आप सभलता पाई है, तो कि आपका लंबा संगाश्रा आपने काफी समय से तैयारी करी हुई है, तो कुछ थोड़ा सा आप अपने बारे बताए हैं, पहले तो है, इस कोचिंग संस्तान को बधाई देना चाहता हूं, बहुत सारी मेनत की, सर ने और भी टीचर ने, सब लोगों ने सब को बधाई देना चाहता आप वहाँ पे जाए, आपको वह बेस्ट मेट्रियल मिलेगा, बेस्ट टीचर, बेस्ट फैसल्टी मिलेगी, जो आपको कहीं नहीं मिलेगी, फिर मैं एक दिन आया, बने डेमो पे ली सर से, तो मुझे बहुत अच्छा लागा, क्योंकि बहुत ही बेस्ट टीचर ही बिगन आपको पढ़ना है, वो सारी चीजे सर से मुझे संस्तान से मिली और आज जाकर मैं यूपी प्लेस एक्जाम कौनिफर्ट कर पाया, और कोछी संस्तान को बहुत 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 ही दिना जाती है, खुशिद, क्या-क्या आपको लगता है कि कोई बच्चे को कम से कम कितना समय क्या क्या है, शُंस इससेट बच्चे क्या करते हैं कि यह जब भी कोई वाइन तरह घै क्या पेहुत है, उपटा क्या कोहाँ करना है, हम बच्चे को करते क्या है कि जब एंविड कार सब्स्ammate 5 चीजे, जयर तो आप तीन महीने में कोईवी प्लेट मिक्र पक्रिए तो आप उस टेंड पर पहुंच पाओगे, वो चीज आपको लगे आदि नहीं मैने वाकरी में कुछ नहीं हसिल किया है, और अगर आप इस उचने भी तीन मैने में तो तीन मैने में आप कुछ नहीं कर सकते हो, आपको कम से कम एक साल तक आपको संस्तान में इपना देना है 100% और जो टीचर जो सही लिशादे दे बिल्कुल उसी को फॉलो करना है, आप बिल्कुल संपलता आपकी कदल कुमेड़ी कॉम्पिटेंसी आने आनी समय लगता है, जब बच्चों का होता है कि वह फॉर्म निकलते तैयारी शुरू करते हैं इस वज़े से वह कॉम्पिटेंसी का लेवल उसकम समय में ला नहीं पाते हैं प्राक्टिस का कितना महात्त है, जिससे आपने बता है कि सर प्राक्टिस सबसे बेस्ट चीजें समय जिससे बजनली बच्चे मैस पढ़ लिया, रिजनिंग पढ़ लिया बट वो एक्जांस में आने वाले सवाल उनके ट्रेंट के इसाब से या विदिन टाइम चीजों को प्राक्टिस कितना मैटर करते हैं, आपको जो यहां हिस्टॉरिका से टेस्टीज वगएरा उप्लत कराईगी, उसने कितना पुमार करते हैं, जितने भी यहां पे जितने भी पेपर थे, वह सारे उतर को एक ध्यान में रखकी एक निकाला गया कि आगे अगले साल यह एकोस सब्सक्राइब करते हैं, आपको आपको पता जलता है कि आप कितना पहुंचे हो जाके, तो यह बहुत इंपोर्टन सर अपने आपने, आने वाले समय में तुम्हारी भविश्य क्या यूजना है, क्योंकि एक अच्छे स्कॉलर समीशा आगे बढ़ने की सोचते रहते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, जो बच्चे अब तयारी कर रही है, उनको क्या संदिश देना चाहता हूं, जो भी पूरे अप सब्सक्राइब पता करों, लेकिन जो अनुभवी टीचर आपको इस्टोरिका विजन मिलेगी, आपको कहीं नहीं मिलेगे, सारे बच्चों की मैं यह पर आके देखिए, अच्छा तो आप यह रिलाइज करते हैं कि कि किसी बच्चे की सबलता में कोचिंग संस्तानों का मात होता है, बिल्कुर सर, बहुत बड़ा मात होता है, जो रिवल्टी होती है, क्योंकि टीचर अपने आप में वो खुद जाके 20 गंडे 20 गंडे 20 गंड में जा रहे हैं, आप जब पता करके देखिए, और कौन-कौन से टीचर आपको पढ़ा रहे हूं, और भी टीचर आपको मिलेंगे, जो रियल में उनके पास में 33-34-34 जो पढ़ी में लिकिनों नहीं गए करने, ताकि बच्चों का भुविस से बनता रहे, जैसे हमारे एक अपने आप में बहुत बड़ा ट्रेंड है, मतलब देखा जाए तो अपने आप में महाई रहे किसी, मतलब में तो आप यह समझनों, वो जो फंडा बताते हैं, वो विल्कुल पर्पेक्ट होता है, जैसे आप आप रिजिर पढ़ा दें सर, तो मतलब आपका भी मांड इसके बाद में सौड भी तो मतलब कम समय में उस कोस्टन को कैसे सोल के जाए यह फंड़ा सब्सक्राइब कर देखा कि वही बच्चे सेलेक्ट हुए, जो बच्चों ने लॉंग ट्रेंड से करीब करीब साल एड़ साल से पढ़ाई कर रहे थे और जो थोड़ा सा एक तरीक पीछे का पढ़ाई का ट्रेंड है वो थोड़ा बेतर रहा बिल्कु सार आप तीन महीने में इतना इतना लंबा स्लेबस है आपको तीन महीने में कितना पढ़ा देगा वह तो फिर वह सौट पढ़ाएगा फिर मुझ आपको वह चीजे नहीं बता पाएगा क्योंकि उसे स् पीजिकल बिसिकली बहुत बड़ी समस्या जिसे कुछ बच्चे हमारे हैं पर सेलेक्ट हुए इस्पेशली लड़कियां लेकिन वह फिजिकल के लिए उटके पॉल बहुत जल्दी आ गया अचाने पतला कि कल आपका फिजिकल यह आगले दूते बाद फिजिकल है तो ऐसे क अपने पिपर देखे आया हो और आपको लगता है कि नहीं मैं तो कॉलिफाइब हूं तो आप इडमेट करके इंतगार क्यों करो आप उसी दिस दिशा में आप चाहरी करो पहले से प्राक्टिस कब से शुरू करने चाहिए एक्जाम के पहले होने के बाद में या नैसे ओम पहले से ही अगर आप पढ़ाई को देना चाहते है तो अब जैसे एक्जाम आपकर क्रेक हुआ या एक्जाम आप दे क्या है तो आपको पता जाता है कि नहीं मैं कॉलिफाइब हो गया बस और उसी दिन से ताहरी में लगते हो तो अगर आपको लगता कि आप एक सेलेक्टि आपके भविश्य के लिए और बहुतर सुख कामना है आपको आगे और आप उन्नती करें आप निश्य तरफ पर पर पुलिस एक्जाम में जो है सम इंस्पेक्टर और उससे वी ऊपर की पोस्पर नतोर आप से उम्मीद करो है कि आप यूपी पीस्टी का एक्जाम निकाले मैं और मेरे तरफ से मैं भी आपका प्रसंद्चेतों की दचे नामोशन कर रहे हैं और उसका क्रेडिट भी मुझको दे रहे है बिल्कुल सर्व लेकिन इसमें मेरे से जड़ा क्रेडिक आपको जाता है आपने मेनत करी हुए इस आप यह जो सफलता है अंए हमारा विसमें यूगदान लेकिन आप सुभी बच्चों का यूगदान बहुत ज्यादा है, आप पुझ जब मीनत करके लगण के साथ जुचते हैं, तो लगचा पी छोटे रहे जाते हैं नहीं सर आपने भी बहुत मिनत की साहे अटिचन ने भात मिनत की और वो मंलब की 3-3 गटे अप मलब मंलब मीनत करते हैं आप वो मट्रीयर ते तियार ते जो एग्जैम में आने कि लिए इंपॉर्टेंट है तो सर आपको भी सर बहुत बहुत सर बनाई की थी तैंक यू लिजी पेंक के कुछीद पेंग सर